लीजे सुनिये मुंशी प्रेम चंद के लिखे कथा संग रहे मान सरूवर पाँच की कहानी सुजान भगत मेरी यनि समीर गोस्वामी के आवाज में सीधे सादे किसान धन हाथ आते ही धर्म और कीर्टी की ओर जुकते हैं दिव्वे समाज की भाती वे पहले अपने भोग विलास की ओर नहीं दोड़ते सुजान की खेती में कई साल से कंचन वरस रहा था मेहनत तो गाउं के सभी किसान करते थे पर सुजान की चंद्रमा बली थे उसर में भी दाना छीट आता तो कुछ न कुछ पैदा हो जाता था तीन वर्ष लगा तारूख लगती गई उधर गुड़ का भाव तेज था कोई दो ढ़ाई हजार हाथ में आ गए बस चित्त की वरत्ती धर्म की और जुक पड़ी साधु संतों का आधर सतकार होने लगा द्वार पर धूनी जलने लगी आनून गो इलाके में आते तो सुज ही रहता महतों मारे खुशी के फूले नहीं समाते धन भाग उनके द्वार पर अब इतनी बड़े-बड़े हाकिमा कर ठहरते हैं जिन हाकिमों के सामने उनका मुह न खुलता था उन्हीं की अब महतों महतों कहते जबान सूखती थी कभी-कभी भजन भाव हो जाता एक महात् किसान ने डौल अच्छा देखा तो गाउं में आसन जबा दिया गांजी और चरस की बहार उड़ने लगी एक धोला काई मजीरे मंगवाए गए सत्संग होने लगा ये सब सुजान के दम का जलूस था घर में सेरों दूध होता मगर सुजान के कंठ तले गूंट जाने की भ पारा पार ना था सब के सामने सिर जुकाई रहता कहीं लोग ये ना कहने लगें कि धन पाकर इसे घमंड हो गया है गाउं में कुल तीन ही कुएं थे बहुत से खेतों में पानी न पहुचता था खेती मारी जाती थी सुजान ने एक पक्का कुआ बनवा दिया कुएं का वि दादा के पुन्य परताब से सुजान ने कर दिखाया एक दिन गाउं में गया के यात्री आकर ठेरे सुजान ही के दौर पर उनका भोजन बना सुजान के मन में भी गया करने की बहुत दिनों से इच्छा थी ये अच्छा अफसर देखकर वो भी चलने को तयार हो गया उसकी काम में मीन मेख निकालना अच्छा नहीं जिंदगानी का क्या भरूसा बुला की हाथ खाली हो जाएगा सुजान भगवान की इच्छा होगी तो फिर रुपए हो जाएंगे उनके हां किस बात की कमी है बुला की इसका क्या जवाब देती सतकार में बाध़ डाल कर अपनी मुक की ठेहरी सारी ब्रादरी निमंत्रित हुई ग्यारह गाओं में सुपारी बटी इस धूम धाम से कार हुआ कि चारों और वाह वाह मच गई सब यही कहते कि भगवान धन दे तो दिल भी ऐसा ही दे गमंड तो चूने ही गया अपने हाथ से पत्तल उठाता फिरता था कुल का नाम जगा दिया बेटा हो तो ऐसा हो बाप मरा तो घर में भूनी भांग भी नहीं अब लक्षमी घुटने तोड़ कर आब एठी है एक जड़ा हुआ धन पा गया है इस पर चार और से उस पर बोचारे पढ़ने लगी हाँ तुम्हारे बाप दादा का जो खजाना चोड़ गए थे वही उसके हाथ लग गया है रे भाईया ये धर्म की कमाई है तुम भी तो च्छाती फाड़ कर काम करते हो क्यों ऐसी उख नही लगती क्या ऐसी फसल नहीं होती भगवान आदमी का दिल देखते हैं जो खर्च करना जानता है उसी को देते हैं सुजान में तो सुजान भगत हो गए भगतों के आचार विचार कुछ और ही होते हैं वो बिना इसनान की ये कुछ नहीं खाता गंगा जी अगर घर से दूर ह और वो रोज इसनान करके दोपहर तक घर न लोट सकता हो तो परवों के दिन तो उसे अवश्य ही नहाना चाहिए भजन भाव उसके घर अवश्य होना चाहिए पूजा अरचना उसके लिए अनिवार है खान पान में भी उसे बहुत विचार रखना पड़ता है सबसे परण मनुश को अगर जूट का धंडेक मिले तो भगत को एक लाख से कम नहीं मिल सकता अग्यान के अवस्था में कितनी ही अपराद शम हो जाते हैं ग्यानी के लिए शमा नहीं है प्राश्चित नहीं है या तो बहुत ही कठिन सुजान को भी अब भक्तों की मर्यादा को निभाना पड़ा अब तक उसका जीवन मजूर का जीवन था उसका कोई आदर्श कोई मर्यादा उसके सामने न थी अब उसके जीवन में विचार काउदय हुआ जहां मार्ग काटों से भरा हुआ है स्वार्थ सेवा ही पहले उसक वो अब उन्हें और चित्तिके काटों पर तॉलने लगा, यह कहो कि जड़ जगत से निकल कर उसने चेतन जगत में प्रवेश किया, उसने कुछ लेंदेन करना शुरू किया था, पर अब उसे ब्याज लेते हुए आत्मिगलानी सी होती थी, यहां तक कि गउओं को दोहते समय उसे बच्णों का ध्यान बना रहता था, कहीं बच्णा भूखा न रह जाए, नहीं उसका रोयां दुखी होगा, वो गाओं का मुखिया था, कितने ही मुकदमों में उसने जूटी शहादते बनवाईं थी, कितनों से डांड लेकर मामले को रफदा फ़करा दिया था, अब मजूरी जितनी कम दी जा सके दो, पर उसे अब मजूर के काम की कम मजूरी के अधिक चिंता रहती थी, कहीं बेचारी मजूर का रोयां ना दुखी हो जाए, ये उसका सुखन तकिया सा हो गया, किसी का रोयां ना दुखी हो जाए, उसके दोनों जवान बेटे बात बात में उस पर फप्तियां कस्ते यहां तक की बुलाकी भी अब उसे कोरा भगत समझने लगी जिसे घर के भले बुरे से कोई प्रयोजन न था चेतन जगत में आकर सुजान भगत कोरे भगत रह गए सुजान के हाथों से धीरे धीरे अधिकार चीने जाने लगे किस खेत में क्या बोना है किस को क्या देना है किस से क्या लेना है किस भाव क्या चीज भी की ऐसी ऐसी महत्वपून बातों में भी भगत जी की सलाह न ली जाती भगत के पास कोई जाने ही न पाता दोनों लड़के यह सुएमबुला की दूर ही से मामला कर लिया करती गाउं भर में सुजान का मान सम्मान बढ़ता था अपने घर में घटता था लड़के उसका सदकार अब बहुत करते थे हाथ से चार पाइ उठाते देख, लपक कर खुद उठालाते उसे चिलम न भर्ने देते यहां तक कि उसकी धोती चाटने के लिए भी आग्रह करती थे मगर अधिकार उसके हाथ में न था वो अब घर का स्वामी नहीं मंदिर का देवता था एक दिन बुलाकी ओकली में दाल चाट रही थी एक भिकमंगा दौर पर आकर चिलाने लगा बुलाकी ने सोचा दाल चाट लू तो उसे कुछ दे दू इतने में बड़ा लड़का भूला आकर भूला अम्मा एक महात्मा दौर पर खड़े गला पाड़ रहे हैं कुछ दे दो नहीं उनका रोया दुखी हो जाएगा बुलाकी ने उपेक्षा भाव से कहा भगत के पाओं में क्या महंदी लगी है क्यों कुछ ले जाकर नहीं दे देते क्या मेरे चार हाथ है किस का रोया सुखी करूँ दिन भर तु ताता लगा रहता है भूला चौपट करने पर लगे हुए हैं और क्या अभी महंगू बैंग आया था हिसाब से साथ मन हुए तौला तौप़ोने साथ मन ही निकले मैंने कहा दस से रौला तो आप बैठे बैठे कहते हैं अब इतनी दूर कहा लेने जाएगा भर पाई लिख दो नहीं तो उसका रोया दुखी होगा मैंने भर पाई नहीं लिखी दस सेर बाकी लिख दी बुला के बहुत अच्छा किया तुमने बकने दिया करो तस पांच दफे मुखी खाएंगे तो आप एही बोलना छोड़ देंगे भोला दिन भर एक ना एक खुचर निकालते रहते हैं सौ दफे कह दिया कि तुम ग्रहस्ती के मामले में न बोला करो पर इन से बिना बोले रहा ही नहीं जाता बुला की मैं जानती कि इनका ये हाल होगा तो गुरू मंत्र न लेने देती बोला भगत क्या हुए कि दिन दुनिया दौनों से गए सारा दिन पूजा पाठ में ही उड़ जाता है अभी ऐसे बूढ ही नहीं हो गए कि कोई काम ही न कर सके बुला की नया पत्ति की बोला ये तो तुमारा कुन्या है फावडा कुदाल अब उन से नहीं हो सकता लेकिन कुछ न कुछ तो करते ही रहते हैं बेलों को सानी पानी देते हैं गाय दोहाते हैं और भी जो कुछ हो सकता है करते हैं बिक्ष्यो कभी तक खड़ा चिला रहा था सुजान ने जब घर में से किसी को कुछ लाते न देखा तो उठकर अंदर गया और कठोर स्वर से बोला तुम लोगों को कुछ सुनाई नहीं देता कि दौर पर कौन घंटे भर से खड़ा भीक मांग रहा है अपना काम तो दिन भर करना ही है एक चंद भगवान का काम भी तो किया करो बुला के तुम तो भगवान का काम करने को बैठे ही हो क्या घर भर भगवान ही का काम करेगा सुजान कहां आटा रखा है लाओ मैं ही निकाल कर दियाओ तुम रानी बन कर बैठो बुला की आटा मैंने मरमर कर पीसा है अनाज दे दो ऐसे मुडचिरों के लिए पहर राज से उठकर चक्की नहीं चलाती हूँ सुजान भंडार घर में गए और एक चोटी सी चबडी को जो से भरे हुए निकले जो सेर भर से कम न था सुजान ने जान बूच कर कि वल बुला की और भोला को चड़ाने के लिए बिक्षा परंपरा का उल्लंगन किया था तिस पर भी ये दिखाने के लिए कि चबडी में बहुत जादा जोने ही है वो उसे चुटकी से पकड़े हुए थे चुटकी इतना बोज ना समभाल सकती थी हाथ काप रहा था एक शण का विलम्ब होने से चबडी के हाथ से चूटकर गिर पढ़ने की संभाव न थी इसलिए वो जल्दी से बाहर निकल जाना चाहते थे सैसाब भोला ने चबडी उनके हाथ से चीन ली और तेओरियां बदल कर बोला सैथ का माल नहीं है जो लुटाने चले हो चाती फाड़ फाड़ कर काम करते हैं तब दाना घर में आता है सुजान ने किसी आकर कहा मैं भी तो बैठा नहीं रहता भोला भीक भीक की तरह दी जाती है लुटाई नहीं जाती हम तो एक बेला खाकर दिन काटते हैं कि पती पानी बना रहे और तुम्हें लुटाने की सूजी है तुम्हें क्या मालूम कि घर में क्या हो रहा है? सुजान ने इसका कोई जवाब न दिया बाहरा कर भिकारी से कह दिया बाबा इस समझाओ किसी का हाथ खाली नहीं है और पेड़ के नीचे बैठकर विचारों में मगन हो गया अपने ही घर में उसका यह अनादर अभी वो अपाहिज नहीं है हाथ पाउं ठके नहीं है घर का कुछ न कुछ काम करता ही रहता है उस पर यह अनादर उसी ने ये घर बनाया ये सारी वो भूती उसी के श्रम का फ़ल है पर अब इस घर पर उसका कोई अधिकार नहीं रहा अब वो दौार का कुत्ता है पड़ा रहे और घर वाले जो रूखा सुखा दे दे वो खा कर पेट भर लिया करे ऐसे जीवन को धिकार है सुजान ऐसे घर में नहीं रह सकता संध्या हो गई थी भोला का छोटा भाई शंकर नारियल भर कर लाया सुजान नारियल दीवार से टिका कर रख दिया धरे धरे तमाख हुई जल गया जरा देर में भोला ने द्वार पर चार पाई डाल दी सुजान पेड के नीची से न उठा कुछ देर और गुजरी भोजन तयार हुआ भोला भुला ने आया सुजान ने कहा भूख नहीं है बहुत मनावन करने पर भी न उठा तब बुला की ने आकर कहा खाना खाने क्यों नहीं चलते जी तो अच्छा है सुजान को सबसे अधिक रोध बुला की ही पर था ये भी लड़कों के साथ है ये बैठी देखती रही और भुला ने मेरे हाथ से अनाच चीन लिया इसके मुझे इतना भी न निकला की ले जाते हैं ले जाने दो लड़कों को ना मालूम हो कि मैंने कितने श्रम से इग्रस्ती जोड़ी है पर ये तो जानती है दिन को दिन और रात को रात नहीं समझा भादों की अधिरी रातों में मरईया लगाए जोआर की रखवाली करता था जेट बैसा की दोपहरी मैं भी दमना लेता था और अब मेरा घर पर इतना अधिकार भी नहीं कि भेख तक दे सको माना कि भी कितनी नहीं दी जाती लेकिन इनको तो चुप रहना चाहिए था चाहे मैं घर में आगे ही क्यों ना लगा देता पानून से भी तो मेरा कुछ होता है मैं अपना हिस्सा नहीं खाता दूसरों को खिला देता हूं इसमें किसी के बाप का क्या साचा अब इस वक्त मनाने आई है इसे मैंने फूल की छड़ी से भी नहीं चुआ नहीं तो गाउं में ऐसी कौन औरत है जिसने खसम की लाते ना खाई हो कभी कड़ी निगाह से देखा तक नहीं रुपए पैसे लेना देना सब इसी के हाथ में दे रखा था अब रुपए जमा कर लिये हैं तो मुझी से घमंड करती है अब इसे बेटे प्यारे हैं मैं तो निखटू, लुटाओ, घर फूखू, घोंगा हूँ मेरी इसे क्या परवा तब लड़के ना थे जब बीमार पड़ी थी और मैं गोद में उठा कर बैद के घर ले गया था आज इसके बेटे हैं और ये उनकी मा है मैं तो बाहर का आदमी हूँ मुझसे घर से मतलब ही क्या बोला मैं अब खापी कर क्या करूँगा हल जोतने से रहा फाड़ा चलाने से रहा मुझे खिला कर दाने को क्यों खराब करूगी रख दो बेटे दूसरी बार खाएंगे बोला के तुम तो जरा-जरा सी बात पर तिनक चाते हो सच कहा है बोला हपे में आदमी की बुद्धी मारी जाती है बोला ने इतना ही तो कहा था कि इतनी भीक मत ले जाओ या और कुछ सुजान हाँ बेचारा इतना ही कहकर रह गया तुम्हें तो मज़ा आता जब वो उपर से दो-चार डंडी लगा देता क्यों अगर यही अविलाशा है तो पूरी कर लो बोला खा चुका होगा बुला लाओ नहीं भूला को क्यों बुलाती हो तुम ही न जमालो दो-चार हात इतनी कसर है वो भी पूरी हो जाए बुला की हाँ और क्या यही तो नारी का धरमी है ने भाग सराहो कि मुझ जैसी सीधी औरत पाली जिस बल चाहते हो बिठाते हो ऐसी मुजोर होती तो तुमारे घर में एक दिन निबाहना होता सुजान हाँ भाई वो तो मैं ही कह रहा हूँ कि तुम देवी थी और हो मैं तब भी राक्षस था और अब तो दैत तो हो गया हूँ बेटे कमाऊ है उन किसी न कहोगी तो क्या मेरी सी कहोगी मुझसे अब क्या लेना देना है बुला कि तुम जगड़ा करने पर तुम ले बैठे और मैं जगड़ा बचाते हूँ कि चार आदमी हसेंगे चल कर खाना खालो सीधे से नहीं तो मैं भी जाकर सो रहूँगी सुजान तुम भूकी क्यों सो रहोगी तुम्हारे बेटों की तो कमाई है हाँ मैं बाहरी आदमी हूँ बुला कि बेटे तुम्हारे भी तो है सुजान नहीं मैं ऐसे बेटों से बाज आया किसी और के बेटे होंगे मेरे बेटे होते तो क्या मेरी ये दुरगती होती बुला कि गालियां दोगे तो मैं भी कुछ कह बैठूंगी सुनती थी उन मर्द बड़े समझदार होते हैं पर तुम सबसे नियारे हो आदमी को चाहिए कि जैसा समय देखे वैसा काम करे अब हमारा और तुम्हारा निबाह इसी में है कि नाम के मालिक बने रहें और वही करें जो लड़कों को अच्छा लगे यह बात समझ गी तुम क्यों नहीं समझ पाते जो कमाता है उसी का घर में राज होता है यही दुनिया का दस्तूर है मैं बिना लड़कों से पूछे कोई काम नहीं करती तुम क्यों अपने मन की करते हो इतने दिनों तुराज कर लिया अब क्यों इस माया में पड़े हो हाधी रोटी खा भगवान का भजन करो और पड़े रहो चलो खाना खालो सुजान तो अब मैं द्वार का कुत्ता हूँ बुला की बात जो थी वो मैंने कह दी अब अपने को जो चाहो समझो सुजान न उठे बुला की हार कर चली गई सुजान के सामने अब एक नई समस्या खड़ी हो गई थी वो बहुत दिनों से घर का स्वामी था और अब भी ऐसा ही समझता था परिस्तिती में कितना उलट फेर हो गया था इसकी उसे खबर न थी लड़के उसका सेवा सम्मान करते हैं ये बात उसे ब्रह्म में डाले हुए थी लड़के उनके सामने चिलम नहीं पीते खाट पर नहीं बैठते क्या ये सब उसके ग्रे स्वामी होने का परमान न था और आज उसे ग्यात हुआ कि ये किवल श्रद्धा थी उसके स्वामित्त का परमान नहीं क्या इस श्रद्धा के बदले वो अपना अधिकार छोड़ सकता था कदापी नहीं अब तक जिस घर में राज्य किया उसी घर में पराधीन बन कर वो नहीं रह सकता उसको श्रद्धा की चाह नहीं सेवा की भूक नहीं उसे अधिकार चाहिए वो इस घर पर दूसरों का अधिकार नहीं देख सकता मंदिर का पुजारी बन कर वो नहीं रह सकता ना जाने कितनी रात बाकी थी सुजान ने उठकर गणासे से बैलों का चारा काटना शुरू किया सारा गाउं सोता था पर सुजान कर भी काट रहे थे इतना श्रम उन्होंने अपनी जीवन में कभी न किया था जबसे उन्होंने काम करना चोड़ा था बराबर चारे के लिए हाई हाई पड़ी रहती थी शंकर भी काटता था भोला भी काटता था पर चारा पूरा ना पड़ता था आज वो इन लॉंडों को दिखा देंगे चारा कैसे काटना चाहिए उनके सामने कटिया का पहाण खड़ा हो गया और टुकडे कितने महीन और सुडॉल थे मानो साचे में ढाले गए हो मुँ अंधेरे बुला की उठी तो कटिया का धेर देखकर दंग रह गई बोली क्या भोला आज रात भर कटिया ही काटता रह गया कितना कहा कि बेटा जी से जहान है पर मानता ही नहीं रात को सोया ही नहीं सुजान भगत ने तानी से कहा वो सोता ही कब है जब देखता हूं काम ही करता रहता है ऐसा कमाओ संसार में और कौन होगा इतने में भोला आखे मलता हुआ बाहर निकला उसे भी ये धेर देखकर आश्यर हुआ मा से बोला क्या शंकर आज बड़ी रात को उठा था अमा बोला की वो तो पड़ा सुरा आ है मैंने तो समझा तुमने काटी होगी बोला मैं तो सबीरे उठी नहीं पाता दिन बर चाहे जितना काम कर लो पर रात को मुझसे नहीं उठा जाता बोला की तो क्या तुम्हारे दादा ने काटी है भूला हाँ मालम तो होता है रात बर सोई नहीं मुझसे कल बड़ी भूल हुई अरे वो तो हल ले कर जा रहे हैं जान देने पर उतारी हो गए हैं क्या बोला की प्रोधी तो सदा के हैं अब किसी की सुनएंगे थोड़ी भूला शंकर को जगा दो मैं भी जल्दी से मूँ हाद धोकर हल ले जाऊ जब और किसानों के साथ भूला हल लेकर खेत में पहुँचा तो सुजान आधा खेत जोद चुके थे भूला ने चुपके से काम करना शुरू किया सुजान से कुछ बोलने की उसकी हिम्मत न पड़ी दोपेर हुआ सभी किसानों ने हल छोड़ दिये पर सुजान भगत अपने काम में मगने है भूला थक गया है उसकी बार बार इच्छा होती है कि बैलों को खोल दे मगर डर के बारे कुछ कह नहीं सकता उसको आश्यर हो रहा है कि दादा कैसे इतनी मेहनत कर रहे है आखिर डरते डरते बोला दादा अब तो दोपेर हो गया हल खोल देना सुजान हाँ खोल दो तुम बैलों को लेकर चलो मैं डान फेक कराता हूँ मैं संजा को डान फेक दूँगा सुजान तुम क्या फेक दोगे देखते नहीं हो खेत कटोरी की तरह गहरा हो गया है तभी तो बीच में पानी जम जाता है इस गोईन के खेत में बीस मन का बीगह होता था तुम लोगों ने इसका सत्या नास कर दिया बैल खोल दिये गए भूला बैलों को लेकर घर चला पर सुजान डान फेकती रहे आद घंटे के बाद डान फेक कर वो घर आए मगर थकान का नाम ना था नहाँ खाकर आराम करने के बदले उन्होंने बैलों को सहलाना शुरू किया उनकी पीट पर हाथ फेरा उनके पैर मले पूछ सहलाई बैलों की पूछें खड़ी थी सुजान की गोद में सिर रखे उन्हें अकतनिये सुख मिल रहा था बहुत दिनों के बाद आज उन्हें ये आनंद प्राप्त हुआ था उनकी आँखों में किर्तिक गता भरी हुई थी मानो भी कह रहे थे हम तुम्हारे साथ रात दिन काम करने को तैयार हैं अन्न करशकों की भाती भूला भी कमर सीधी कर रहा था कि सुजान ने फिर हल उठाया और खेत की और चले दोनों बैल उमंग से भरे दोड़े चले जाते थे मानो उन्हें स्वैम खेत में पहुचने की जल्दी थी भूला ने मड़या में लेटे लेटे पिता को हल लिये जाते देखा पर उठना सका उसकी हिम्मत तूट गई उसने कभी इतना परिश्रम न किया था उसे बनी बनाई गिरस्ती मिल गई थी उसे ज्यों त्यों चला रहा था इन दामों वो घर का स्वामी बनने का इच्चुक न था जवान आदमी को बीस धंदे होते हैं हसने बोलने के लिए गाने बजाने के लिए उसे कुछ समय चाहिए पड़ोस के गाउं में दंगल हो रहा है जवान आदमी कैसे अपने कोहा जाने से रोकेगा किसी गाउं में बरात आई है नाच गाना हो रहा है जवान आदमी क्यो उसके आनंद से वन्चित रह सकता है वरद जनों के लिए ये बाधाय नहीं उन्हें ना नाच गाने से मतलब न खेल तमाशे से गरज केवल अपने काम से काम बुला की ने कहा भूला तुम्हारे दादा हल ले कर गई भूला जाने दो अमा मुझसे तो ये नहीं हो सकता सुजान भगत के इस नवी नुत्साह पर गाउं में टीकाए हुई निकल गई सारी भगती बना हुआ था माया में फसा हुआ है आदमी काहे को भूत है मगर भगत जी के दौार पर अब फिर सादु संत आसन जमाय देखे जाते है उनका आदर सम्मान होता है अबकि उसकी खेती ने सौना उगल दिया है बखारी में अनाज रखने को जगए नहीं मिलती जिस खेत में पांच मन मुश्किल से होता था उसी खेत में अबकी दस मन की उपज हुई है चैत का महीना था खले हानों में सत्योक का राज था जगए जगए अनाज की धेर लगे हुए थे यही समय है जब क्रशकों को भी थोड़ी देर के लिए अपना जीवन सफल मालूम होता है जब गर्व से उनका हिरदाय उचलने लगता है सुजान भगत टोकरों में अनाज भर भर देते थे और दौनों लड़के टोकरे लेकर घर में अनाज रखाते थे कितने ही भाट और भिकशुक भगत जी को खेरे हुए थे उनमें वो भिकशुक भी था जो आज से आठ महीने पहले भगत के दौर से निराश होकर लोट गया था सैसा भगत ने उस भिकशुक से पूछा क्यों बाबा आज कहां कहां चक्कर लगाया है भिकशुक अभी तो कहीं नहीं गया भगत जी पहले तुम्हारे ही पास आया हूँ भगत अच्छा तुम्हारे सामने ये धेर है इसमें से जितना अनाज उठा कर ले जा सको ले जाओ भिकशुक ने शुब्ध ने इतनों से धेर को देख कर कहा जितना अपने हाथ से उठा कर दे दोगे उतना ही लूगा भगत नहीं तुमसे जितना उट सके उठा लो भिखशुक के पास एक चादर थी उसने कोई दस सेर अनाज उसमें भरा और उठाने लगा संकोच के मारे और अधिक भरने का उसे साहस न हुआ भगत उसके मन का भाव समझ कर आश्वासन देते हुए बोले भस इतना तो एक बच्चा भी उठा ले जाएगा भिखशुक ने भूला की और संदिक धने इतनों से देख कर कहा मेरे लिए इतना ही बहुत है भगत नहीं तुम सक चाते हो अभी और भरो भिखशुक ने एक पंसिरी अनाज और भरा और फिर भूला की और सशंक द्रिश्टी से देखने लगा भगत उसकी और क्या देखते हो बाबाजी मैं जो कहता हूँ वो करो तुम से जितना उठाया जा सके उठा लो भिखशुक डर रहा था कि कहीं उसने अनाज भर लिया और भोला ने गठरी ना उठाने दी तो कितनी बद्ध होगी और भिखशुकों को हसने का अवसर मिल जाएगा सब यही कहेंगे कि भिखशुक कितना लो भी है उसे और अनाज भरने की हिम्मत न पड़ी तब सुजान भगत ने चादर लेकर उसमें अनाज भरा और गठरी बांध कर बोले इसे उठा ले जा भिखशुक बाबा इतना तो मुझसे ना उठ सकेगा भगत अरे इतना भी ना उठ सकेगा बहुत होगा तो मन भर बहला जोर तो लगा देखूं उठा सकते हो या नहीं भिखशुक ने गठरी को आजमाया भारी थी जगह से हिली भी नहीं बोला भगत जी ये मुझसे ना उठ सकेगी भगत अच्छा बताओ किस गाउं में रहते हो भिखशुक बड़ी दूर है भगत जी अमुला का नाम तो सुना होगा भगत अच्छा आगे आगे चलो मैं पहुँचा दूँगा ये कहकर भगत ने जोर लगा कर गठरी उठाई और सिर पर रखकर भिखशुक के पीछे हो लिए देखने वाले भगत का ये पौरुश देख कर चकित हो गए उन्हें क्या मालूम था कि भगत पर इस समय कौन सा नशा था आठ महिने के निरंतर अविरल परिश्रम का आज उन्हें फल मिला था आज उन्होंने अपना खोया हुआ अधिकार फिर पाया था वही तलवार जो केले को भी नहीं काट सकती सान पर चड़कर लोहे को काट देती है मानो जीवन में लाग बड़े महत्व की वस्तु है जिसमें लाग है वो बूढ़ा भी हो तो जवान है जिसमें लाग नहीं गैरत नहीं वो जवान भी मिरतक है सुजान भगत में लाग थी और उसी ने उन्हें अमानुशी ये बल प्रदान कर दिया था चलते समय उन्होंने भोला कि ओर सगर्व नेत्रों से देखा और बोले ये भाट और भिक्षुक खड़े हैं कोई खाली हाथ न लोटने पाए भोला सिर जुकाए खड़ा था उसे कुछ बोलने का होसला ना हुआ व्रद्ध पिता ने उसे परास्त कर दिया था अभी आप सुन रहे थे मुशी प्रेमचंद के लिखे कथा संग रहे मानसरूवर पांच की कहानी सुजान भगत मेरी यानि समीर गोस्वामी की आवाज मैं मानसरूवर बड़ दियाक झाल invol होस्वाए बोलन 공ुश्ष की के व